हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। आज हम पढ़ेंगे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड की अगर हम डेफिनेशन की बात करें, the compound in which metal is directly attached with carbon atom. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड का जो पहला कंसेप्ट है, ये अगर हम बात करें ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, जैसे हम दिमाग में एक नाम आता है ऑर्गेनोमेटेलिक, तो ऑर्गेनो का मतलब ऑर्गेनिक पार्ट, ऑर्गेनिक पार्ट का मतलब कार्बन, और मेटेलिक, मेटेलिक का मतलब मेटल। तो यहाँ पर क्या है, the compound in which the metal is directly attached with carbon atom, पहली बात यह है। दूसरी बात क्या है, and the carbon group must be organic. जो कार्बन एटम है वो ऑर्गेनिक ग्रुप का पार्ट होना चाहिए। Metal carbonates, metal oxalate, metal cyanides are not organometallic compound. तो अगर हम बात करें कार्बोनेट की, उसके बाद अगर हम बात करें ऑक्सलेट की और साइनाइड्स की, ये अगर है तो इसको हम ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड नहीं करें, नहीं कहेंगे, या हम कहें कि इनको कंसिडर नहीं करेंगे। जैसे मान लीजिए मेटल कार्बोनेट्स है या मेटल ऑक्सलेट है या मेटल साइनाइड है, इनको हम ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड में कंसिडर नहीं करेंगे। उसका रीज़न क्या है कि ये जो पार्ट है ये आपके ऑर्गेनिक का पार्ट नहीं मान रहे हैं हम इसको, इसको क्या मान रहे हैं, इनऑर्गेनिक का पार्ट मान रहे हैं, एज अ सॉल्ट मान रहे हैं हम इसको, ठीक है। अब यहाँ पर आगे ये कह रहा है metal alkoxides is not organometallic compound. अब देखिए एल्कोक्साइड का मतलब क्या है कि मेटल के साथ ओ आर ग्रुप जुड़ा हुआ है। अब ओ आर ग्रुप जुड़ा हुआ है, इसका मतलब मेटल और कार्बन का डायरेक्टली बॉन्ड जो है वो नहीं है। किसके साथ बॉन्ड है, ऑक्सीजन के साथ। तो ये तो वैसे ही डेफिनेशन से बाहर हो गया। तो अगर मान लीजिए क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है और कौन सा नहीं है, तो वहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है कि मेटल कार्बोनेट्स को कंसिडर नहीं करना है, मेटल ऑक्सलेट्स को कंसिडर नहीं करना है, मेटल साइनाइड को कंसिडर नहीं करना है और मेटल एल्कोक्साइड को कंसिडर नहीं करना है। इसके आगे दे रखा है metal carbonyl according to option. अब देखिए ये मैंने क्यों लिखा है ऐसा, वैसे तो नॉर्मली हम मेटल कार्बोनिल्स को ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड में कंसिडर करते हैं, लेकिन होता यह है कि जब क्वेश्चन आएगा आरपीएससी में कि कौन सा ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है और कौन सा नहीं है, तो वहाँ पर आपको चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर डिसाइड करना पड़ेगा। कई बार क्या होता है कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है तो वो हम उसको टिक करते हैं और मेटल कार्बोनिल ऑप्शन होता है उसको हमको छोड़ना होता है। और मान लीजिए कि जो चार ऑप्शन है उसमें तीन तो बिल्कुल ही रिजेक्ट हो गया और एक मेटल कार्बोनिल बच गया, तो वहाँ पर आंसर क्या होगा, मेटल कार्बोनिल। तो यहाँ पर आपको मेटल कार्बोनिल के केस में फ्लेक्सिबिलिटी रखनी है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। चार में से अगर मेटल कार्बोनिल से बेटर ऑप्शन है तो वो टिक करेंगे, और अगर मेटल कार्बोनिल से बेटर ऑप्शन नहीं है तो मेटल कार्बोनिल को आप ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड कंसिडर करेंगे। वैसे मेटल कार्बोनिल को हम ऑर्गेनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड मानते हैं, लेकिन अगर चार ऑप्शन में मेटल कार्बोनिल से बेटर ऑप्शन हो तो आपको वो टिक करना है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड की। अब देखिए ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड को दो कैटेगरी में हमने डिवाइड कर रखा है, कोवलेंट और आयनिक।
देखिए ये मैं आपको और आपके केमिकल बॉन्डिंग वाले में बता चुका हूँ कि कोवलेंट कंपाउंड किसे कहते हैं और आयनिक कंपाउंड किसे कहते हैं। आयनिक कंपाउंड में आयन एग्जिस्ट करते हैं और कोवलेंट कंपाउंड में आयन एग्जिस्ट नहीं करते। हाँ, पार्शियल चार्ज जरूर हो सकता है। तो ये बेसिक डिफरेंस है। आयनिक कंपाउंड में लैटिस स्ट्रक्चर होती है जबकि यहाँ मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करते हैं। अब अगर हम बात करें Organometalic Compound की तो कोवलेंट में आपके कौन कौन से आ सकते हैं? R three A L, R two C D, R two Z N, E T C, ठीक है, और भी काफ़ी सारे हो सकते हैं, केवल एक एग्जाम्पल के तौर पर लिया है। आयनिक की अगर हम बात करें तो आर एन ए, तो आप देखेंगे जो आयनिक कंपाउंड है वहाँ पर आप देखेंगे कि जो मेटल है वो उसकी आयनिक पोटेंशियल या हम कहें इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बहुत ही ज़्यादा कम है, जैसे सोडियम हो गया। और अगर हम कोवलेंट की बात करें तो जिसकी आयनिक पोटेंशियल या आयोनाइजेशन पोटेंशियल या इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कंपेरेटिवली ज़्यादा है वो किसमें आएंगे? कोवलेंट में आएंगे। बहुत ज़्यादा आपको नीड नहीं है, एक आइडिया आपको होना चाहिए। आगे बात करते हैं sigma complex and pi complex. देखिए ये कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का कंसेप्ट है। सिंपल सी बात यह है कि अगर लिगेंड मेटल के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है और वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड लोन पेयर से है या नेगेटिव चार्ज से है तो वो सिग्मा कॉम्प्लेक्स कहलाता है। सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर ये सिंपल आयनिक कंपाउंड है तो वहाँ पर आपको ये भी परेशान होने की जरूरत नहीं कि सर यहाँ तो कोवलेंट बॉन्ड हमको दिख नहीं रहा है या कॉम्प्लेक्स नहीं दिख रहा है, समझने की बात है। सिंपल सी बात क्या है कि अगर मेटल के साथ जो ऑर्गेनिक पार्ट जुड़ा हुआ है, सिंपल एल्काइल पार्ट है, जैसे सी एच थ्री माइनस है, तो वहाँ पर सी एच थ्री माइनस जो है वो नेगेटिव पार्ट जो है वो लोन पेयर का काम कर रहा है, तो वो सिग्मा कॉम्प्लेक्स में कंसिडर करेंगे। किसमें करेंगे? Sigma complex. जैसे R N A, R L I, R two Z N, तो यहाँ पर आर ग्रुप जो है एल्काइल ग्रुप है, एल्काइल ग्रुप का मतलब आर माइनस, तो वहाँ पर वो जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा या जो भी हम बात करें कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है या आयनिक बना रहा है, कोवलेंट बना रहा है, तो वो आपके नेगेटिव चार्ज से या लोन पेयर से बना रहा है, तो वो सिग्मा कॉम्प्लेक्स में कंसिडर होगा। इसके बाद दूसरे हम कह रहे हैं पाई कॉम्प्लेक्स। अब देखिए पाई एसिड लिगेंड अलग बात है। पाई एसिड लिगेंड का मतलब ये है कि जब वो डबल बॉन्ड बना रहा है तो डबल बॉन्ड में वो आपके सेकंड बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन लेता है, वो पाई एसिड लिगेंड होते हैं। एक बार थोड़ा सा हिंट देता हूँ आपको, जैसे मैंने कहा ये मेटल है और ये लिगेंड है। अब यहाँ पर ये आप कंफ्यूज मत होना कि सर ये तो कॉम्प्लेक्स हमको दिख ही नहीं रहा है, केवल समझाने के लिए बात हो रही है। अगर मेटल और लिगेंड है, अगर ये पहला बॉन्ड बनाता है तो ये तो फिक्स है पहला बॉन्ड, दूसरा बॉन्ड जो है वो पाई बॉन्ड का काम कर रहा है, तो पहला बॉन्ड तो सिग्मा है, दूसरा पाई है। अब वो दूसरा पाई ऐसे भी हो सकता है और दूसरा पाई ऐसे भी हो सकता है। तो जो दूसरा बॉन्ड बन रहा है जिसको हम डबल बॉन्ड कह रहे हैं, तो वो डबल बॉन्ड को हम पाई बॉन्ड मान रहे हैं। क्या मान रहे हैं? Pi bond. अब वो पाई बॉन्ड जो है अगर वो लिगेंड को दे रहा है तो ये लिगेंड पाई एसिड लिगेंड कहलाता है। क्या कहलाता है? Pi acid ligand. ये सब मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ। अब पाई एसिड लिगेंड अलग कंसेप्ट है और पाई कॉम्प्लेक्स अलग कंसेप्ट है। पाई कॉम्प्लेक्स का इन दोनों चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। ये दो जो आप कह रहे हो ना कि डबल बॉन्ड जो है वो मेटल लिगेंड को देगा, लिगेंड मेटल को, इससे कोई मतलब नहीं है। पाई कॉम्प्लेक्स का सीधा सीधा मतलब ये है कि जो पहला बॉन्ड बन रहा है मेटल और लिगेंड के बीच में, <coughs> सॉरी, तो ये जो पहला बॉन्ड बन रहा है ये लिगेंड कैसे बना रहा है, अगर नेगेटिव चार्ज से या लोन पेयर से बनाता है तो उसको हम कहते हैं सिग्मा कॉम्प्लेक्स। और अगर ये पाई बॉन्ड, सॉरी, ये जो पहला कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना है अगर ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन से बनता है उसको हम पाई कॉम्प्लेक्स कहते हैं। जैसे सीधी सी बात यह है कि मान लीजिए इथीन है, C H two double bond C H two, ये इथीन आपके कोई लिगेंड है और ये लिगेंड की तरह बिहेव कर रहा है। अब यहाँ पर ना तो कोई लोन पेयर प्रेजेंट है ना कोई नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है, तो ये जो पाई बॉन्ड बनाता है ये इस, ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है ये इस पाई बॉन्ड से बनाता है। तो अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है पाई बॉन्ड से बन रहा है तो वो पाई कॉम्प्लेक्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? Pi complex. तो यहाँ पर अगर हम बात करें पाई कॉम्प्लेक्स की तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है फेरोसिन, कई बार एग्जाम में आता है फेरोसिन। उसके बाद सी सिक्स एच सिक्स का होल ट्वाइस क्रोमियम जे सॉल्ट, और भी हो सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। फेरोसिन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ चुका है, और जे सॉल्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जे सॉल्ट की अगर हम बात करें K P T C two H four और सी सी एल थ्री, तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो इथीन है वो आपके पाई कॉम्प्लेक्स का काम कर रहा है। तो ये आपके जे सॉल्ट भी कई बार पूछा जा चुका है, फॉर्मूला पूछा जा चुका है, तो ये आपको बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। जे सॉल्ट की खास बात यह है कि जो तीन सी एल हैं, तीनों सी एल की बॉन्ड लेंथ सेम नहीं होती है। क्यों? क्योंकि तीन सी एल में से एक सी एल जो है इथीन के सामने होता है, तो जो इथीन के सामने है उसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होती है, ठीक है। ये मैं आपको बता देता हूँ, हालांकि इस आपके RPSC का काम करनी नेट गेट में पूछते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें फेरोसिन की, तो फेरोसिन की स्ट्रक्चर ये दे रखी है, आयरन बीच में है। अब देखिए यहाँ पर फेरोसिन जो है एक तरह से सैंडविच कंपाउंड का भी एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? सैंडविच कंपाउंड। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि जब हम पाई कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? पाई कॉम्प्लेक्स की, तो एक कंसेप्ट आता है हैप्टिसिटी। क्या कंसेप्ट आता है? हैप्टिसिटी। लिख देता हूँ यहाँ पर एक बार। कंसेप्ट जो आता है वो होता है हैप्टिसिटी। अब हैप्टिसिटी क्या होता है? हैप्टिसिटी का सीधा सीधा सा मतलब ये है, देखिए एक तो होता है कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब ये है कि मेटल जो है एक लिगेंड से, या अगर हम बात करें एक लिगेंड से नहीं, मेटल ओवरऑल कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। डबल बॉन्ड को वो एक ही मानेगा, इसको दो नहीं कंसिडर करेंगे, एक ही कंसिडर करेंगे। तो मेटल जितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है उसको उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहते हैं। और अगर मेटल किसी लिगेंड के साथ जुड़ा हुआ है और वो लिगेंड के इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज्ड है, ध्यान से सुनना, अगर मेटल किसी लिगेंड के साथ जुड़ा हुआ है और वो लिगेंड के इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज्ड हैं, तो जितने कार्बन एटम, मैक्सिमम कार्बन ही होंगे, जितने कार्बन एटम एक साथ जुड़ रहे हैं मेटल के साथ, वो उसकी हैप्टिसिटी कहलाती है। देखिए पॉलीडेंटेड लिगेंड का कंसेप्ट अलग है, जैसे बाइडेंटेड ट्राइडेंटेड वो अलग कंसेप्ट है। क्यों? क्योंकि वहां पर एक एटम एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, दूसरा एटम दूसरा कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, वहां पर इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन नहीं है। लेकिन अगर पाई बॉन्डेड सिस्टम है, लिगेंड जो है वो क्या है, पाई बॉन्डेड सिस्टम है, तो वहां पर जितने कार्बन एटम एक साथ मेटल के साथ जुड़ते हैं वो उसकी हैप्टिसिटी कहलाती है। अब जैसे मान लीजिए अगर मैं इसकी बात करूं इथीन की, तो यहाँ पर इथिन में कितने कार्बन है? दो। और ये पाई बॉन्ड इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अब ये पाई बॉन्ड एक कार्बन का तो है नहीं, दोनों का है। तो यहाँ पर आप क्या कहोगे, इसकी हेप्टिसिटी कितनी है? दो। क्या कहोगे, इसकी हेप्टिसिटी कितनी है? दो। अब अगर मैं इसी की बात करूँ, जी आपके साइक्लोपेंटाडाइनल एनायन है, तो अगर आपसे कोई पूछे कि फेरोसिन में ऑक्सीडेशन स्टेट के आयरन की, तो आप क्या कहोगे? टू प्लस, क्योंकि एक माइनस इधर है और एक माइनस इधर है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे फेरोसिन में आयरन की ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, तो आंसर क्या होगा? प्लस टू, क्योंकि ये साइक्लोपेंटाडाइनल एनायन कह दो या साइक्लोपेंटाडाइनल कार्बेनाइन कह दो। अब यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछे हेप्टिसिटी, तो इसकी हेप्टिसिटी पाँच होगी, क्योंकि आप देखेंगे कि पाँचों कार्बन जो है एक साथ आयरन से बॉन्डेड है, ठीक है, पाँचों कार्बन एक साथ बॉन्डेड है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू होगी, हेप्टिसिटी पाँच होगी। ये फेरोसिन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। तो फेरोसिन में आपकी खास बात क्या होगी, फॉर्मूला आपको पता चल गया एफ ई। फेरोसिन में आप क्या कह सकते हो, सी फाइव एच फाइव का होल ट्वाइस, जैसे यहाँ पर लिख रखा है सी सिक्स एच सिक्स का होल ट्वाइस, ऐसे आप लिख सकते हो सी फाइव एच फाइव का होल ट्वाइस। तो फेरोसिन हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया, हेप्टिसिटी कोई पूछेगा नहीं, लेकिन मैंने नॉलेज के लिए बता दिया। कोऑर्डिनेशन नंबर जरूर पूछ सकता है। तो यहाँ पर इसकी हेप्टिसिटी अगर दो है तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, एक। इसकी हेप्टिसिटी पाँच है तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, तीन। तो आप क्या करो, जितनी हेप्टिसिटी उसको टू से डिवाइड कर दो, फिर उसको राउंड ऑफ कर दो। हेप्टिसिटी दो है, टू से डिवाइड करा वन आ गया, कोऑर्डिनेशन नंबर वन। हेप्टिसिटी कितनी, पाँच है, टू से डिवाइड करा तो कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव, तो उसको राउंड ऑफ करेंगे तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कैसे फेरोसिन है, ऐसे ऐसे निक्लोसिन आपने कर दिया। इसके बाद आपने क्या कर दिया, क्रोमियम वाला कॉम्प्लेक्स बना दिया। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में कोई नहीं पूछेगा, नॉलेज के लिए आपको बता दिया, क्योंकि फेरोसिन और आपके जे सॉल्ट एग्जाम में कई बार आ चुके हैं। अब देखिए आगे अगर हम बात करें तो ये आपके सैंडविच कंपाउंड के एग्जाम्पल हो गए। इसके बाद फेरोसिन जो है इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ये जो लिगेंड है आपके सी फाइव एच फाइव माइनस है, जिसको हम क्या कह रहे हैं साइक्लोपेंटाडाइनाइल कार्बेनाइन या सिंपल एनाइन भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि इस पर नेगेटिव चार्ज है। इसके बाद अगर आपसे कोई पूछे कि इसमें नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन कितना है, तो कई बार क्या होता है कि हम सोचते हैं कि भाई नेगेटिव चार्ज है, दो पाई बॉन्ड दिख रहे हैं तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन कर देते हैं, चार। जबकि आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको एरोमेटिसिटी में पढ़ाया है कि ये आपके एरोमेटिक सिस्टम है, ये जो नेगेटिव जो चार्ज है वो डीलोकलाइज्ड है, पाई बॉन्ड में इन्वॉल्व हो रहा है। तो यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है पाई, छः आपको मानने पड़ेंगे, ठीक है, एरोमेटिक सिस्टम है। इसके बाद आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है, कोऑर्डिनेशन नंबर छः है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपके सिलेबस में तीन ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड मेंशन है, organometallic compound of lithium, organometallic compound of magnesium and organometallic compound of tin. तो इन तीनों को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद भी अगर कोई पॉइंट रह जाएगा तो जो हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वहाँ पर क्लियर कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ऑफ लिथियम की, तो आर एल आई जो है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ऑफ लिथियम है, आर एल आई, जिसको हम सुपर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आप सब जानते हैं आर एम जी एक्स होता है। आर एल आई को हम सुपर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। इसका रीज़न ये होता है कि जो आर एल आई की जो रिएक्टिविटी है, जो क्रियाशीलता है, वो आर एम जी एक्स मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से ज़्यादा होती है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, सुपर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अब अगर हम बात करें मेथड ऑफ प्रिपरेशन की, तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन की अगर हम बात करें, सबसे पहला मेथड है आर एल आई फॉर्म करने के लिए बाय हेलोजन एक्सचेंज मेथड।
हेलोजन एक्सचेंज मेथड का मतलब हेलोजन को हम एक्सचेंज कर देंगे, वहाँ से हम क्या फॉर्म कर सकते हैं, आर एल आई। तो देखिए इस मेथड में क्या दे रखा है, आर एक्स मतलब एल्किल हैलाइड की रिएक्शन आप करा रहे हो लिथियम के साथ, किसकी प्रेजेंस में, ईथर की प्रेजेंस में। किसकी प्रेजेंस में, ईथर, डाई इथाइल ईथर आप कह सकते हो। टेम्परेचर आपने कितना ले रखा, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहाँ पर जब आप रिएक्शन कराओगे तो देखोगे कि रिएक्शन में क्या हो रहा है, आर एल आई फॉर्म हो रहा है। क्या फॉर्म हो रहा है, आर एल आई, और एक्स जो है वो भी एल आई के साथ जा रहा है, मतलब आर एक्स जो था उसको ब्रेक कर दिया और आर के साथ भी एल आई चला गया और एक्स के साथ भी क्या चला गया, एल आई चला गया। तो फाइनली क्या बन गया, आर एल आई, और साथ में क्या बन गया, एल आई एक्स। ये साइड प्रोडक्ट हो गया, आर एल आई क्या हो गया, मेजर प्रोडक्ट हो गया। अब अगर हम बात करें पर्टिकुलर एग्जाम्पल की, तो जैसे इसने ले लिया C four H nine C L plus two L I, तो यहाँ पर आप देखोगे कि सी फोर एच नाइन के साथ क्या आ गया, एल आई आ गया, और जो सी एल है उसके साथ भी क्या आ जाएगा, एल आई। तो ये हो गया finally C four H nine L I और एल आई सी एल। इसको बी यू एल आई भी कह सकते हैं। शॉर्ट में आप इसको क्या लिख सकते हो, B U L I. B U का मतलब ब्यूटाइल ग्रुप, बी यू का मतलब क्या हो जाएगा, ब्यूटाइल ग्रुप। तो इसको आप बी यू एल आई भी लिख सकते हो। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है आर एल आई जो है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड का काम करता है, दूसरा ये स्ट्रॉन्ग बेस का काम भी कर सकता है। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जो है वो न्यूक्लियोफाइल का काम भी कर सकते हैं और बेस का काम भी कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें सेकंड मेथड की, बाय हाइड्रोजन एक्सचेंज मेथड। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन का एक्सचेंज कर रहे हैं। कैसे, P H L I plus P H C triple bond C H. अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये वाला मेथड तो क्या था, direct R L I form आप कर रहे थे। यहाँ पर आप देखोगे पहले ही एक आर एल आई प्रेजेंट है। आर का मतलब कोई सा भी आपके ऑर्गेनो लिथियम कंपाउंड प्रेजेंट है, उसको आप एक तरह से एक्सचेंज कर रहे हो, मतलब नया कंपाउंड बना रहे हो। तो आपने क्या करा, पी एच एल आई की रिएक्शन कराई P H C triple bond C H के साथ, तो हुआ क्या, एक्सचेंज हो गया, ये एच यहाँ से यहाँ चला गया और ये एल आई जो है यहाँ से यहाँ चला गया। तो आप क्या देखेंगे कि एक आपके एल्काइल लिथियम कंपाउंड से या ऑर्गेनो लिथियम कंपाउंड से दूसरा ऑर्गेनो लिथियम कंपाउंड फॉर्म हो रहा है। तो ये आपके पी एच हो गया और यह हो गया P H C triple bond C L I. Next method की अगर हम बात करें, आप देखिए यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है, आर एल आई जो है वो आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। तो ये आपकी दो प्रिपरेशन दे रखी है कॉमन, ये बहुत ज़्यादा कोई स्पेशल प्रिपरेशन नहीं है, केवल एक्सचेंज हो रहा है, ये मेन प्रिपरेशन है, ठीक है। अब अगर हम बात करें केमिकल रिएक्शन की, तो देखिए केमिकल रिएक्शन में यहाँ क्वेश्चन किस हिसाब से बनता है, कंपैरिजन करता है वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का आर एल आई से। तो जब दोनों की रिएक्शन कॉमन चल रही है तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन जहाँ पर डिफरेंट प्रोडक्ट बन रहा है वहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब अगर हम बात करें केमिकल रिएक्शन की, तो रिएक्शन विद वाटर, तो देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की भी अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जब आपके वाटर से रिएक्शन करता है तो एक्टिव हाइड्रोजन जो कंपाउंड है उसको रिप्लेस कर देता है और एल्केन बना लेता है। एल्केन की प्रिपरेशन मैंने आपको बताया था। सेम टू सेम आप देखेंगे रिएक्शन विद वाटर, तो आर एल आई जो है वो वाटर के साथ जब रिएक्शन करेगा तो वाटर में क्या है, एक्टिव हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो आर जो है एक्टिव हाइड्रोजन के साथ जुड़ जाएगा और आर एच बना लेगा, और एल आई के साथ क्या जुड़ जाएगा, ओ एच, एल आई के साथ क्या जुड़ जाएगा, ओ एच। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट रिएक्शन की, reaction with acid, reaction with acid की अगर हम बात करें तो एसिड के साथ जब आप रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पर कीटोन बन रहा है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है।
क्योंकि यहाँ पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से कंपैरिजन होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एसिड के साथ जब आप रिएक्शन कर रहे हो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की तो कीटोन बन रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि किसके साथ किसकी रिएक्शन कराने से क्या बनेगा। तो आपने क्या याद करा, एसिड की रिएक्शन जब आप कराओगे आर एल आई के साथ, आर एल आई कुछ भी चेंज कर सकता है वो, तो फाइनली आपको कीटोन बनाना है। क्या बनाना है? कीटोन। अभी हम जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पढ़ेंगे वहाँ पर देखेंगे कि वो एसिड के साथ क्या बना रहा है, तो वहाँ कंपेरिजन हो जाएगा आपका। नेक्स्ट अगर हम बात करें रिएक्शन विद कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पर दो कंडीशन दे रखी है। पहली कंडीशन में क्या है, आर एल आई साथ में कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस में है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जब एक्सेस में है तो ये बन रहा है R C O O L I, hydrolysis कराओगे तो एसिड बन जाएगा, हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो क्या बन जाएगा, एसिड। और अगर आर एल आई एक्सेस में दे रखा है तो यहाँ पर जब आप रिएक्शन कराओगे फाइनल हाइड्रोलाइसिस के बाद तो क्या बन जाएगा, कीटोन। अगर आपको कुछ भी मेंशन नहीं है एक्सेस की कंडीशन की भी कौन सा एक्सेस में है कौन सा एक्सेस में नहीं है, तो आपको बाय डिफॉल्ट ये करना है कि अगर आपसे कोई सिंपल कहे आर एल आई जब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, तो आपको क्या बनाना है, एसिड बनाना है। क्या बनाना है, एसिड। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये दोनों रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकती है। नेक्स्ट रिएक्शन की अगर हम बात करें रिएक्शन विद हेलोजन, तो रिएक्शन विद हेलोजन अगर हम बात करेंगे आर एल आई के रिएक्शन हेलोजन के साथ जब आप कराओगे तो फाइनली क्या बन जाएगा, आर सी एल और एल आई सी एल। तो यहाँ पर आपने देखा था कि जब आपने आर एक्स के साथ रिएक्शन कराई थी एल आई के साथ, तो आर एल आई और एल आई एक्स बन गया था। यहाँ उल्टा हो रहा है, आर एल आई की रिएक्शन आप हेलोजन के साथ करा रहे हो तो हेलोजन are के साथ भी जुड़ रहा है और एल आई के साथ भी जुड़ रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ऑफ मैग्नीशियम, तो आप सब जानते हैं कि मैग्नीशियम का जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है जो कि बहुत फेमस है वो है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की अगर हम बात करें आर एम जी एक्स formula इसका। अब यहाँ पर मेथड ऑफ प्रिपरेशन की अगर हम बात करें तो देखिए मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी वापस रिपीट कर लेते हैं। आर एक्स की जब हम रिएक्शन कराते हैं एल्किल हैलाइड की मैग्नीशियम के साथ, किस प्रेजेंस में, ड्राई ईथर, क्योंकि देखिए वाटर आप सॉल्वेंट नहीं ले सकते क्योंकि वाटर के साथ ये रिएक्शन करा है, इसलिए हम ड्राई ईथर लेते हैं। तो ड्राई ईथर के साथ जब आप रिएक्शन कराते हो तो फाइनली क्या बन रहा है, आर एम जी एक्स। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब यहाँ पर आर एक्स था तो ये डेल प्लस था और ये डेल माइनस था, और मैग्नीशियम के साथ जब आपने रिएक्शन कराई तो ये हो गया आर एम जी एक्स। तो अब आर एम जी एक्स में आर जो है डेल नेगेटिव है और मैग्नीशियम जो है उस पर और डेल पॉजिटिव आ गया है। तो यहाँ पर आर का जो साइन है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, मतलब उसका जो चार्ज है वो क्या हो रहा है, चेंज। इसको हम कहते हैं रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी। और रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी के लिए जो टर्म काम में लेते हैं वो होता है अम्पोलंग। वो क्या होता है, अम्पोलंग। हालांकि देखेंगे तो आर एल आई में भी आपने क्या देखा, आर एक्स जो था कि ये आपके डेल पॉजिटिव था और यहाँ पर ये डेल नेगेटिव हो गया। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर, क्योंकि यहाँ एक्स यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी एक्स प्रेजेंट है, तो यहाँ पर इसको हम कहते हैं रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी, जिसके लिए टर्म जो हम काम में लेते हैं वो लेते हैं umpolung. Grignard reagent exist in Schlenk equilibrium. Grignard reagent जो होता है वो स्लैंक इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट करता है। क्या होता है स्लैंक इक्विलिब्रियम? आपने देखिए जो फॉर्मूला पढ़ रखा है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का वो है आर एम जी एक्स। तो टू आर एम जी एक्स जो होता है वो इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट कर रहा है किस फॉर्म में, R two M G plus M G X two. हालांकि बहुत ज़्यादा कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन फिर भी आपको नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। और एक चीज़ आपको ये पता होनी चाहिए कि जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है उसको हम ईथर सॉल्यूशन में रखते हैं। आगे अगर हम बात करें ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड की, तो देखिए ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जैसे कि मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले, दो तरीके से बिहेव कर सकते हैं या वर्क कर सकते हैं या फंक्शन कर सकते हैं, एक तो बेस की तरह और दूसरा न्यूक्लियोफाइल की तरह। बेस जो होता है वो क्या करता है, H plus लेने का काम करता है। बेस क्या करता है, H plus लेने का काम करता है। और न्यूक्लियोफाइल जो होता है वो कार्बन पे अटैक करता है। तो आप मान के चलिए कि अगर जो आप रिएक्टेंट ले रहे हैं या सबस्ट्रेट ले रहे हैं उसमें एसिडिक हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो पहले एसिड बेस रिएक्शन होगी, क्योंकि एसिड बेस रिएक्शन जो होती है फास्ट होती है। और उसके बाद अगर मान लीजिए एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है तो फिर वो जो आपके ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है वो न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा। इसके बाद अगर हम बात करें केमिकल रिएक्शन की, तो देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की काफ़ी सारी केमिकल रिएक्शन आपके पहले आ चुकी है, वापस से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें reaction with active hydrogen containing compound, तो ये अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था ज़ेरेविटन ऑफ मेथड के नाम से होता है, क्योंकि वहाँ पर जब आप इसकी रिएक्शन कराते हैं तो वो आपके एल्केन बनाता है। क्या बनाता है, एल्केन। तो जब आप रिएक्शन कराएंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की एक्टिव हाइड्रोजन कंपाउंड के साथ, तो फाइनली प्रोडक्ट क्या बन रहा है, एल्केन। फाइनली प्रोडक्ट क्या बन रहा है, एल्केन। बाकी आपके साइड प्रोडक्ट बन जाएगा। अब देखिए H तो हो गया एक्टिव हाइड्रोजन, Z यहाँ पर क्या क्या हो सकता है, OH हो सकता है, RNH हो सकता है, NH2 हो सकता है, ETC। ये सब मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ एल्केन्स वाले पार्ट में। इसके बाद अगर हम बात करें रिएक्शन विद एसिड डेरिवेटिव, तो देखिए एसिड डेरिवेटिव चार तरह के होते हैं, एनहाइड्राइड, एस्टर, अमाइड और एसिड हैलाइड। तो जब आप एसिड डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन करते हैं तो एसिड डेरिवेटिव के लिए हमने क्या लिख दिया, आर सी ओ जेड। तो जेड जो है एक तरह से लिविंग ग्रुप का पार्ट, जो लिविंग ग्रुप है उसका रोल प्ले करता है। तो यहाँ पर जेड जो है वो लिविंग ग्रुप की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ पर जब आप इसके ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराएंगे तो फाइनली क्या हो जाएगा, ये बनाएगा आपके थ्री डिग्री अल्कोहल। कैसे बनाएगा, पहली बार जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इस पर अटैक करेगा तो ये जेड निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, जेड निकल जाएगा, मतलब लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, R C double bond O और ये आर, ठीक है, ये आपके जेड है, आर नहीं है, ये जेड है। तो आपने क्या करा, आर माइनस अटैक करा है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मतलब आर माइनस है वहाँ पर, तो ये आपके आर माइनस अटैक करेगा, तो ये आपके यहाँ और ये आपके जेड जो है जब ये वापस जाएगा जेड निकल जाएगा। तो पहली बार जब रिएक्शन होगी पहले मॉलिक्यूल से तो वो क्या बनाएगा, कीटोन बना लेगा, और फिर कीटोन क्या होगा, फर्दर रिएक्शन करेगा, और फर्दर रिएक्शन करने के बाद क्या बना लेगा, थ्री डिग्री अल्कोहल। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि जब आपने प्रिपरेशन ऑफ कार्बोनिल पढ़ी थी तो प्रिपरेशन ऑफ कार्बोनिल में हमने मैंने आपको क्या समझाया था कि अगर आप एसिड डेरिवेटिव की ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराते हो तो पहला मॉलिक्यूल इसको कन्वर्ट करेगा कार्बोनिल कंपाउंड में और दूसरा मॉलिक्यूल इसको कन्वर्ट करेगा अल्कोहल में हाइड्रोलाइसिस के बाद। लेकिन अगर आप, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग है, क्या है ये स्ट्रॉन्ग है, अगर आप वीक लेते हो जैसे डाई अल्काइल कैडमियम है या R two C U L I है, जिलमान रिएजेंट है, तो वो दो बार रिएक्शन नहीं कर पाते, वो एक ही बार रिएक्शन करते हैं और एक बार रिएक्शन करने के बाद कार्बोनिल कंपाउंड बनाते हैं। तो कार्बोनिल कंपाउंड जो है आर एम जी एक्स से रिएक्शन करता है, आर एल आई से रिएक्शन करता है, लेकिन जो है आपके कार्बोनिल कंपाउंड जो है वो आपके are to C D या R two C U L I से रिएक्शन नहीं करता है। तो वहाँ पर आपको क्या है, डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। तो अगर आपको कार्बोनिल फॉर्म करना है तो आप are to C D या are to C L I ले सकते हैं, या फिर अगर आपको कार्बोनिल से अल्कोहल बनाना है, एसिड डेरिवेटिव से अल्कोहल बनाना है, तो आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट काम में ले सकते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ये डिफरेंस जब जहाँ पर होता है वहाँ रिएक्शन पूछी जाती है।
तो ये आपके थ्री डिग्री अल्कोहल बन जाएगा फाइनली। एसिड डेरिवेटिव मैंने आपको बताया था जेड क्या क्या हो सकता है, एक्स हो सकता है एसिड हेलाइड के लिए, ओ आर हो सकता है एस्टर के लिए, एन आर टू या एन एच टू हो सकता है अमाइड के लिए, और ओ सी ओ आर आपके एनहाइड्राइड के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें reaction with carbon dioxide, Grignard reagent की जब आप रिएक्शन करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो फाइनली क्या बन रहा है, एसिड। अब ये आपको ध्यान रखना है कि ये अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, तो आप उसमें करेक्शन कर लेना। अगर बाय डिफॉल्ट आर एल आई के साथ कुछ भी नहीं दे रखा है तो आर एल आई जो है वो कीटोन बनाएगा और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो क्या बनाएगा, एसिड। ये आप डिफरेंस क्लियर कर लेना। डिफरेंस आपके क्या है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और आर एल आई में डिफरेंस क्या है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की जब आप रिएक्शन करा रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो एसिड बन रहा है, और अगर आर एल आई के साथ कंडीशन दे रखी है, दो कंडीशन मैंने आपको बताया तो दोनों के हिसाब से करना है, और अगर कोई कंडीशन नहीं दे रखी है तो वहां पर आपको कीटोन बनाना है। क्या बनाना है, कीटोन। इसके बाद दे रखा है रिएक्शन विद साइनाइड। अगर आप साइनाइड के साथ रिएक्शन कराएंगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की तो फाइनली हाइड्रोलाइसिस के बाद क्या बनेगा, कीटोन। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें reaction with alkyl halide, alkyl halide की रिएक्शन अगर आप करोगे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ तो देखिए ये न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा और ये अटैक करेगा तो एक्स निकल जाएगा, क्या बन जाएगा, आर आर एल्केन बन जाएगा plus M G X two, nucleophilic substitution reaction का क्या हो जाएगा, पार्ट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें रिएक्शन विद कार्बोनिल कंपाउंड, तो ये मैं आपको बता चुका हूँ कि कार्बोनिल कंपाउंड के साथ जब आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कराते हैं तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनता है वो डिपेंड करता है कि आपने रिएक्टेंट क्या लिया है। अगर आप फॉर्मल्डिहाइड लेंगे तो वन डिग्री अल्कोहल बनेगा, एल्डिहाइड लेंगे तो टू डिग्री अल्कोहल बनेगा, और अगर आप कीटोन की रिएक्शन कराएंगे तो फाइनली क्या बनेगा, three degree alcohol. Organometallic compound of tin, तो देखिए जो टिन के ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है R four S N, R four S N जो है वो है कोवलेंट इन नेचर, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हायर होती है तो वो कोवलेंट नेचर का होता है। ये मैंने आपको फाजान्स रूल में बता रखा है कि अगर ऑक्सीडेशन स्टेट हायर है तो कोवलेंट नेचर ज़्यादा होती है, और अगर ऑक्सीडेशन नेचर, ऑक्सीडेशन स्टेट कम है तो आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा होते हैं। तो आर फोर एस एन जो है कोवलेंट इन नेचर है। इसके बाद अगर हम बात करें S N exist both in plus four and plus two and plus four oxidation state. S N के जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है वो प्लस टू में भी हो सकते हैं और प्लस फोर में भी हो सकते हैं। प्लस फोर अगर होगा तो वो कोवलेंट इन नेचर होगा, प्लस टू होगा तो हम कह सकते हैं कि उसमें आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा होंगे, ठीक है, कोवलेंट होगा लेकिन आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा होंगे। अगर हम बात करें ये हो गया। अब जैसे C five H five S N, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर C five H five S N की अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो एस एन हो गया और ये सी फाइव एच फाइव का होल ट्वाइस हो गया, तो ये साइक्लोपेंटाडाइनल एनायन हो गया। और दूसरी बात ये जो आपके है लोन पेयर का काम करेगा, किसका काम करेगा, लोन पेयर का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे टिन जो होता है कार्बन फैमिली का होता है, किस फैमिली का होता है, कार्बन फैमिली का। तो यहाँ पर अगर आप बात करोगे कि भाई एस एन में, तो यहाँ पर ये माइनस माइनस है और ये अगर आपने कहा प्लस टू है तो प्लस टू जब आप कहेंगे तो उस पर दो इलेक्ट्रॉन बच गए, तो दो इलेक्ट्रॉन किसका काम करेंगे, लोन पेयर का काम करेंगे। तो ये आपको स्ट्रक्चर का आइडिया रखना है कि भाई अगर स्ट्रक्चर बाय चांस पूछ ले तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। इसके बाद अगर हम बात करें कि प्रिपरेशन की, अगर आप देखोगे तो S N C L two जो है उसकी रिएक्शन जब आप करा रहे हो C five H five N A के साथ, तो यहाँ पर क्या होगा, two C five H five N A के साथ जब आप रिएक्शन कराओगे S N C L two की, तो वहाँ पर क्या होगा कि सी फाइव एच फाइव जो है वो रिप्लेस कर देगा क्लोरीन को।
और यहाँ पर क्लोरीन जो है किसके साथ चल जाएगा, सोडियम के साथ। तो फाइनली क्या बन जाएगा, सी फाइव एच फाइव का होल टू एस एस एन बन जाएगा। तो ये एक तरह से आप कह सकते हो प्रिपरेशन है। उसके बाद यहाँ पर आप क्या करो, it behave as Lewis base, Lewis base की तरह बिहेव करता है। अब लुईस बेस की तरह बिहेव कैसे करता है कि अगर ये प्लस टू में होगा तो लोन पेयर प्रेजेंट होगा, और लोन पेयर प्रेजेंट होगा तो ये लुईस बेस की तरह बिहेव कर सकता है। तो जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल दे रखा है सी टू एच फाइव का होल टू एस एस एन की रिएक्शन आपने कराई बी एफ थ्री के साथ, तो ये जो अपना लोन पेयर है इसको देगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू। तो ये आप कैसे लिख सकते हो, सी टू एच फाइव का whole two S S N dot B F three. तो ये किसकी तरह बिहेव कर रहा है, लुईस बेस की तरह बिहेव कर रहा है। आगे अगर हम बात करें four C H three M G C L plus S N C L four, तो देखिए R M G C L मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, यहाँ पर रिएक्शन करा रहे हो S N C L four के साथ। तो जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की आप S N C L four के साथ रिएक्शन करवा रहे हो तो क्या होगा, तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि C H three four S N, तो यहाँ पर ये आपके ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बन रहा है और साथ में क्या बन रहा है M G C L two four molecule. तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि अगर आपने सोडियम वाले के साथ रिएक्शन कराई थी तो दो एल्किल ग्रुप जुड़ रहे हैं, यहाँ पर क्या जुड़ रहे हैं, दो एल्किल ग्रुप जुड़ रहे हैं। और इसके बाद जब आप रिएक्शन करा रहे हो R M G C L के साथ तो यहाँ पर चार एल्किल ग्रुप जुड़ रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है यहाँ पर वो ये है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ऑफ टिन, या फिर कई बार सिंपल टिन भी मेंशन होता है, दोनों ही तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, is used for the preservation of wood. Wood के प्रिजर्वेशन में कौन सा मेटल काम आता है या कौन से मेटल का ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड काम आता है, तो आंसर होगा टिन। ये क्वेश्चन आरपीएससी ने कई बार पूछ रखा है। तो देखिए बेसिक जो था आपके ऑर्गेनोमेटेलिक का जो आपके सिलेबस में मेंशन है वो मैंने आपको कवर करा दिया, इंट्रोडक्शन करवा दिया क्योंकि इंट्रोडक्शन से भी क्वेश्चन आते हैं। उसके अलावा तीन जो आपके मेंशन है वो मैंने आपको करवा दिए हैं, उसके अलावा भी कोई पॉइंट बचेगा तो हम क्वेश्चंस के थ्रू डिस्कस कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।